भारतीय जनता पार्टी ने आगामी राज्य विधानसभा चुनावों के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दी है और पहले से भी ज्यादा तेज कर दी है। इनमें खास तौर से मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ शामिल है। ये तीनों ही राज्य 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए बीजेपी के गेम प्लान के लिए अहम है। जिन पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं, उनमें से सिर्फ एक राज्य में बीजेपी की सत्ता है। इसके उलट राजस्थान और छत्तीसगढ़ में उसकी कट्टर प्रतिद्वंद्वी congress का शासन है। MP में शिवराज सिंह चौहान सरकार ने कई कल्याणकारी स्कीमें शुरू की हैं। इन स्कीमों पर बीजेपी की वापसी की उम्मीदें टिकी हुई हैं। यह और बात है कि राजस्थान और छत्तीसगढ़ में वहां की राज्य सरकारों की ओर से शुरू की गई ऐसी ही स्कीमों ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा दी है। दिसंबर 2018 और मार्च 2020 के बीच के अंतराल को छोड़ दे तो मध्य प्रदेश में बीजेपी 2003 से शासन कर रही है। हालाँकि चौहान सरकार की कल्याणकारी स्कीमों, खासकर लाडली बहन योजना को लोगों के बीच जैसी लोकप्रियता मिली है, उससे भगवा पार्टी का मनोबल काफी बढ़ा हुआ है। एक रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि पड़ोसी राज्य राजस्थान में अशोक गहलोत के नेतृत्व वाली congress सरकार की चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना जैसी कल्याणकारी स्कीमों की एएसी कट। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बताया गया है कि पड़ोसी राज्य राजस्थान में अशोक गहलोत के नेतृत्व वाली congress सरकार की चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना जैसी कल्याणकारी स्कीमों की ऐसी ही लोकप्रियता से बीजेपी चिंतित है। सूत्रों के मुताबिक मजबूत पार्टी संगठन और सीएम चौहान की ओर से शुरू की गई कल्याणकारी स्कीमों के जरिए बीजेपी प्रदेश में सत्ता विरोधी लहर को दरकिनार कर आगे बढ़ रही है। एक बीजेपी नेता ने कहा, चौहान की लाडली बहन स्कीम गेम चेंजर बनने जा रही है। हमारे आला कमान ने इसमें लोगों के दिलों पर पहले से ही कब्जा कर लिया है। बीजेपी सरकार की मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के तहत 23 से 60 साल की आयु की विवाहिता महिलाओं को उनके वित्तीय सशक्तिकरण के लिए हर महीने एक हजार रुपए की राशि उनके बैंक खातों में भेजी जाती है। जुलाई के दूसरे हफ्ते में बीजेपी सरकार ने एक दशमलव दो पाँच करोड़ महिलाओं को दूसरी किस्त ट्रांसफर की है। रिपोर्ट के मुताबिक महँगाई को लेकर मतदाताओं के बीच बढ़ती बेचैनी को ध्यान में रखते हुए चौहान सरकार कुछ नई सब्सिडी की भी घोषणा कर सकती है। इसमें रसोई गैस भी शामिल है। कई बीजेपी नेताओं ने कहा कि चौहान मास्टर कैंपेनर हैं। उनमें जो परख और सहन शक्ति है वह उन्हें प्रतिद्वंदियों से अलग करती है। चौहान के मुख्य प्रतिद्वंदी कमलनाथ के लिए उनकी बराबरी करना मुश्किल है। चौहान के खिलाफ कोई जनाक्रोश नहीं है, सिर्फ एक थकान है, लेकिन लोकप्रिय योजनाओं के साथ उनमें इससे उबर जाने की क्षमता भी है। अब देखना ये होगा आने वाले विधानसभा चुनाव में कौन सी पार्टी अपना कमाल कर दिखाएगी, बीजेपी या फिर congress या कोई अन्य पार्टी अपना जादू चलाकर जनता के दिलों पर राज करेगी, या फिर जिन राज्यों में पहले से जो सरकार चली आ रही है वही वापस से अपने राज्य में सत्ता पर काबिज होंगी।